Good morning class. आशा करती हूँ कि सभी वन क्लास के बच्चे स्वस्थ होंगे और स्वस्थ रहने के लिए पूरी कोशिश करेंगे। और हम लोग पहले जितना भी चैप्टर पढ़ लिए हैं उसे हम लोग फिर से REVISION करेंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अक्षरमाला याद करें। अक्षरमाला याद करें। ये है स्वर। स्वर ये आ से आओ तक। यहाँ आ से आओ तक जितने भी लेटर्स लिखे गए हैं वो है स्वर। यहाँ है आ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अ, आ। ये आ से आओ तक के बीच में जितने भी ये वर्ण है ये स्वर हैं। जिस प्रकार हम लोगों ने छोटे क्लास में इंग्लिश सीखने के लिए पहले अल्फ़ाबेट सीखते हैं ए बी सी, ठीक उसी प्रकार हम लोगों को HINDI सीखने के लिए ये लेटर सीखना ज़रूरी है। ये आ से आओ तक इसे कहते हैं स्वर। स्वर की संख्या ग्यारह होती है। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे आ से क्या होता है। सभी यहाँ ध्यान से देखेंगे। पेज नंबर सेवन REVISION. आज का डेट है फोर, फाइव और ट्वेंटी। ये है क्लास वर्क। ये है आ, आ से अनार, आ, आ से अनार। ये है आ, आ से आम। छोटी ई, छोटी ई से इमली, छोटी ई, छोटी ई से इमली। बड़ी ई, बड़ी ई से ईख, बड़ी ई से ईख। छोटा ऊ, छोटा ऊ से उल्लू, छोटा ऊ से उल्लू। यह है बड़ा ऊ, बड़ा ऊ से ऊन, बड़ा ऊ से ऊन। यह है आ, आ से अनार। ये हम लोग सभी अनार, ये यह एक फल है। यह फल का नाम है अनार। यह अनार आ से शुरू होता है। ये अंदर में दाना दाना होता है, रेड कलर का होता है। ये खाने में मीठा होता है। सभी बच्चे इसे बड़े चाव के साथ खाते हैं और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। आ, आ से आम।
आ से आम। आम खाने में मीठा होता है। जब आम पक जाता है तो मीठा होता है और जब कच्चा रहता है तो खाने में खट्टा होता है और इसे हम बहुत अच्छी तरह से खाते हैं। और आम से अचार बनाते हैं, आम से जूस बनता है और इसे इसका रंग जब पक जाता है आम का तब पीला या हल्का लाल कलर का होता है, हल्का पीला और लाल कलर का। और जब ये कच्चा होता है तो इसका आम का कलर हरा होता है। और ये है छोटी ई। छोटी ई से इमली। इमली इमली ये भी उसी प्रकार इमली पकने से थोड़ा हल्का मीठा दिखा, मीठा और खट्टा होता है। ये कच्चा में हरा कलर का होता है, जब ये पकने शुरू होता है तो ये ब्राउन कलर में चेंज हो जाता है। ये सभी इसे ये खाते हैं। ये बड़ी ई, बड़ी ई से ईख। ये एक डंडा की तरह होता है, इसे हम लोग चबा चबा कर खाते हैं। इससे रस निकलता है, इससे चीनी भी बनाई जाती है। ये छोटा ऊ, छोटा ऊ से उल्लू। यह एक उल्लू चिड़िया है। यह रात के समय देखता है। ये चिड़िया दिन के समय देख नहीं सकती है, ये उल्लू रात के समय देखती है, इसलिए वह रात के समय अपना चारा ढूंढती है, यानी कि खाने का भोजन ढूंढती है। बड़ा ऊ, बड़ा ऊ से ऊन, बड़ा ऊ से ऊन, ऊन, ऊन से स्वेटर बनता है, गर्म कपड़ा बनता है, जैसे स्वेटर, टोपी, इस प्रकार ये हम लोग ठंडे महीने में पहनते हैं। ऊन से स्वेटर, टोपी, बच्चों का ग्लव्स, ये सब बनाते हैं और हम ठंडा महीना में पहनते हैं। इस प्रकार सभी बच्चों ने ये आ से कौन सा शब्द होता है इसे सीख लिए हैं। फिर एक बार मेरे साथ पढ़ेंगे। आ, आ से अनार, आ, आ से आम, छोटी ई, छोटी ई से इमली, बड़ी ई, बड़ी ई से ईख, छोटा ऊ, छोटा ऊ से उल्लू, बड़ा ऊ, बड़ा ऊ से ऊन। फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ये पहले भी REVISION हो गया है, फिर हम लोग इसे दोबारा लिखेंगे। सभी लिखेंगे अपने क्लास वर्क कॉपी में और इस प्रकार कॉर्नर में लिखेंगे क्लास वर्क। ये पेज नंबर सेवन में है स्वर और आज का डेट। और हम लोग पहले भी ये स्वर लिख चुके हैं, फिर आज लिखेंगे। ये स्वर में जितने भी लेटर्स हैं उसे आज हम लोग लिखेंगे। फर्स्ट लिखेंगे आज हम लोग पांच लेटर्स। जिस प्रकार हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं लेटर, उसी प्रकार इसे भी हम लोग आ, HINDI सीखने के लिए जो ये वर्ण है उसको हम लोग लिखने के लिए सीखेंगे। फर्स्ट आता है आ। पहले हम लोग इस प्रकार स्लीपिंग लाइन करेंगे, फिर हम लोग थ्री लिखने सीखा है, ज़रूर सीखा है थ्री लिखने, इस प्रकार लिखेंगे थ्री। फिर हम लोग ये बीच से स्लीपिंग लाइन, फिर यहाँ ऊपर से स्टैंडिंग लाइन, ये हो गया आ, ये है आ। फिर हम लोग आ के बाद आता है आ, फिर हम लोग उसी प्रकार थ्री लिखेंगे, फिर स्लीपिंग लाइन ये बीच से, फिर स्टैंडिंग लाइन। इसमें आ में एक ही है इस प्रकार, और ये आ में एक डंडा और खींचेंगे, ये हो गया आ। इस प्रकार हम लोग आ और आ सीख गए। फिर आ के बाद आता है छोटी ई। छोटी ई स्लीपिंग लाइन करेंगे, फिर छोटा सा स्टैंडिंग लाइन इस प्रकार घुमाएंगे, फिर ऐसे, ये है छोटी ई। छोटी ई जिस प्रकार हम लोग लिखे उसी प्रकार बड़ी ई लिखेंगे, फिर छोटा स्टैंडिंग लाइन इस प्रकार इधर से इस प्रकार गोल घुमा के इस प्रकार, ये है बड़ी ई। तो ये आ और आ ये सेम ही है। ये पहले थ्री के जैसे लिखेंगे, फिर इसमें स्लीपिंग लाइन, फिर डंडा, ये हो गया आ। ये भी आ उसी प्रकार, किंतु इसमें एक लाइन डंडा खींचा गया, इसमें दो आ। इस प्रकार आप लोग याद करेंगे। और छोटी ई, छोटी ये देखिए सिंपल है, और बड़ी ई में ऊपर में इस प्रकार आधा गोल खींचा गया है। उसके बाद छोटी ई के बाद आता है छोटा ऊ। छोटा ऊ जिस प्रकार हम लोग आ लिखे, पहले थ्री लिखे, उसी प्रकार हम लोग पहले ये थ्री लिखेंगे, ये स्लीपिंग लाइन ऊपर में खींचेंगे, ये हो गया छोटा ओ। और बड़ा ऊ भी उसी प्रकार लिखेंगे, इस प्रकार ये थ्री की तरह ऊपर स्लीपिंग लाइन, फिर ये मिडिल से यहाँ से इस प्रकार इस खींचेंगे, तो ये हो गया बड़ा ओ। आ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ओ, बड़ा ओ। फिर से, फिर से हम लोग लिखेंगे आ, ऐसे थ्री के जैसे लिखेंगे, स्लीपिंग लाइन, फिर यहाँ बीच से स्लीपिंग लाइन, फिर ऐसे स्टैंडिंग लाइन, ये हो गया आ। आ के बाद आता है आ, सेम उसी प्रकार हम लोग थ्री लिखेंगे, फिर यहाँ इस प्रकार स्लीपिंग लाइन और यहाँ इस प्रकार ये खींचेंगे। ये देखने में एक ही है किंतु थोड़ा अंतर है, इसमें एक डंडा है, इसमें दो डंडा है, और ये हो गया आ। उसके बाद हम लोग लिखेंगे छोटी ई। छोटी ई देखिए पहले स्लीपिंग लाइन कीजिए, फिर छोटा सा स्टैंडिंग लाइन, फिर इस प्रकार घुमा के ऐसे करेंगे, ये हो गया छोटी ई। और बड़ी ई भी सेम उसी प्रकार, थोड़ा स्टैंडिंग लाइन इस प्रकार घुमा के ऊपर में छोटी गोल, आधा गोल बनाना होगा, ये हो गया बड़ी ई। ये देखिए ध्यान से देखेंगे, ये देखने में सेम है, एक ही जैसा, थोड़ा सा इसमें अंतर है। बड़ी ई के बाद आता है छोटा ओ। ये भी पहले थ्री लिखेंगे इस प्रकार, फिर ऊपर स्लीपिंग लाइन, ये हो गया छोटा ओ। उसके बाद बड़ा ओ, बड़ा ओ में स्लीपिंग लाइन, फिर उसी प्रकार थ्री लिखेंगे, ये बड़ा ओ में इस प्रकार लाइन खींचेंगे, ये हो गया बड़ा ओ। तो आज हम लोग आ से बड़ा ओ तक लिखने सीखे। सभी बच्चे इस इस ये स्वर को अपने क्लास वर्क कॉपी पर टू टाइम्स लिखेंगे। आ से बड़ा ओ तक टू टाइम्स लिखेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।